नमस्कार, इस चैनल में आप सभी व्यूअर्स को बहुत बहुत स्वागत है। आज इस वीडियो में मैथ्स के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे जो upcoming SSC MTS, SSC CHSL and CRPF exams के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और वीडियो को ध्यान से देखिएगा ताकि इसी टाइप को क्वेश्चंस को समझने में आपको कोई दिक्कत ना हो। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर देखिए इस क्वेश्चन का वैल्यू पूछा गया है। इस क्वेश्चन को शॉर्टकट तरीके से कैसे सोल्व करना है, सबसे पहले देखिए यहाँ पर रूट ओवर थर्टी सिक्स है। रूट ओवर थर्टी सिक्स का मीनिंग क्या है, सिक्स है। उसके बाद यहाँ पर प्लस नाइनटीन है, ठीक है। तो इन दोनों को अभी जोड़ेंगे तो 25 हो जाएगा। उसके आगे देखिए स्क्वायर रूट है यहाँ पर, तो मतलब 25 के ऊपर स्क्वायर रूट हो जाएगा। 25 का स्क्वायर रूट का मतलब कितना है, 5, ठीक है। तो उसके आगे देखिए मल्टीप्लाइड बाई 8 है, तो मतलब 8 मल्टीप्लाइड बाई 5 हो जाएगा, तो मतलब 40 हो जाएगा। तो यहाँ पर 8 से शुरू करके ये पोर्शन का वैल्यू हो जाएगा 40, ठीक है। उसके आगे कितना है, 185, मतलब यहाँ पर स्क्वायर रूट के अंदर 66, स्क्वायर रूट के अंदर 185 प्लस 40 हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर 185 के साथ अगर 40 को जोड़ेंगे तो 225 आ जाएगा। ऊपर देखिए स्क्वायर रूट है, 225 का अगर स्क्वायर रूट करेंगे तो यहाँ पर 15 हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ रहा है। उसके आगे 66 है, प्लस 66 है, मतलब यहाँ पर स्क्वायर रूट के अंदर 66 प्लस 15 हो जाएगा, is equal to कितना होगा, 66 plus 15 is equal to root over 81 हो जाएगा, मतलब 9 हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट आंसर, ठीक है, समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। इस क्वेश्चन को देखिए, 2 से शुरू करके 281 तक सभी इवन नंबर्स का सम कितना होगा वही पूछा गया है क्वेश्चन में। इस क्वेश्चन को शॉर्टकट तरीके से कैसे सॉल्व करना है, 2 से शुरू करके 281 तक इवन नंबर बोला गया है। देखिए 281 यहाँ पर इवन नंबर नहीं है, तो मतलब उसका आगे का नंबर इवन नंबर है, मतलब यहाँ पर 280 हो जाएगा last even number, and first even number हो जाएगा 2 से शुरू करके, मतलब 2 हो जाएगा फर्स्ट इवन नंबर, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया। तो यहाँ पर 2 के बाद 2 के साथ 4 को जोड़ेंगे, मतलब 2 के बाद 4 इवन नंबर है, उसके बाद 6, उसके बाद 8, ऐसे चलते चलते 280 तक है, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो देखिए यहाँ से हम अगर 2 कॉमन लेंगे तो 1 प्लस 2 प्लस 3 प्लस 4, ऐसे चलते चलते यहाँ पर 140 तक हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए 1 से लेके 140 तक लगातार संख्या का सम कितना होगा, इसका एक फॉर्मूला है। यहाँ पर फॉर्मूला क्या है, n into n plus one divided by two, ठीक है। ये फॉर्मूला से 1 से लेकर 140 तक लगातार संख्या का सम मिल जाएगा। मतलब यहाँ पर n का वैल्यू कितना है, n is equal to यहाँ पर 140 हो जाएगा। उसके आगे देखिए 2 है, तो 2 multiplied by n into n plus one divided by two करना है, तो मतलब 2 मल्टीप्लाइड बाई n का मतलब है 140 मल्टीप्लाइड बाई n plus one, मतलब 140 प्लस 1 मतलब 141 हो जाएगा डिवाइडेड बाई 2, ठीक है। इसको देखिए यहाँ पर 2 2 काट देंगे तो 140 के साथ 141 को मल्टीप्लाई करना है।
तो 140 के साथ 141 को अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर लास्ट में हो जाएगा 0, उसके आगे हो जाएगा 4, उसके आगे 7 एंड उसके आगे 1 9, तो 19,740 हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट आंसर। ठीक है, मतलब 2 से लेकर 281 तक सभी इवन नंबर्स का सम है 19,740। ठीक है, ऑप्शन है यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर इसका वैल्यू पूछा गया है, यहाँ पर 1 माइनस वन बाई टू है, यहाँ पर 1 से 1 माइनस टू माइनस करेंगे तो फिर से हाफ आ जाएगा, मल्टीप्लाइड बाई यहाँ पर 1 माइनस वन बाई थ्री, वन से 1 माइनस थ्री माइनस करेंगे तो टू बाई थ्री हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर क्या होगा, उसके बाद यहाँ पर 1 माइनस वन बाई फोर हो जाएगा, यहाँ पर माइनस करेंगे तो यहाँ पर मल्टीप्लाइड बाई थ्री बाई फोर हो जाएगा। ऐसे चलते चलते यहाँ पर माइनस कर देंगे, multiplied by 1 minus one by nine multiply करेंगे तो एट बाई नाइन हो जाएगा, multiplied by 1 minus one by ten करेंगे तो यहाँ पर नाइन बाई टेन हो जाएगा। यहाँ पर देखिए डिनोमिनेटर एंड यहाँ पर न्यूमरेटर ये दोनों कट जाएगा, मतलब टू टू कट जाएगा, थ्री थ्री कट जाएगा, ये क्रॉस सब कट जाएगा। ठीक है, डायगोनली सब कट जाएगा, तो मतलब वन बाई यहाँ पर देखिए टेन है तो वन बाई टेन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर three to the power sixty one plus three to the power sixty two plus three to the power sixty three plus three to the power sixty four, ये नंबर इन ऑप्शन में से कौन सा नंबर से कंप्लीटली डिवाइड होगा वही पूछा गया है क्वेश्चन में। इस क्वेश्चन को हम दो तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पर शॉर्टकट तरीके से इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करेंगे, देखिए यहाँ पर बेस का सभी नंबर थ्री है, तो मतलब यहाँ पर इन नंबर्स का सम डेफिनेटली थ्री का मल्टीपल हो जाएगा। ठीक है, तो मतलब थ्री का अगर मल्टीपल होगा, थ्री का अगर मल्टीपल होगा तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन में भी देखना है कौन सा ऑप्शन थ्री का मल्टीपल है। देखिए एक ही ऑप्शन है वो है थर्टी, ये थर्टी थ्री का मल्टीपल होता है, थ्री का मल्टीपल होता है, मतलब ये थ्री का मल्टीपल होता है थर्टी, मतलब ऊपर में जो नंबर है ये नंबर भी थर्टी से डिवाइड हो जाएगा। बाकी इन ऑप्शन में देखिए कोई भी नंबर यहाँ पर थ्री का मल्टीपल नहीं है, तो मतलब यहाँ पर सिर्फ थर्टी एक ही नंबर है जो थ्री का मल्टीपल है, मतलब ये जो नंबर है ये थर्टी से डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। इस क्वेश्चन को देखिए, फाइव कॉन्सिक्यूटिव नंबर्स का सम अगर 90 है तो यहाँ पर मिडिल नंबर क्या होगा वही पूछा गया है क्वेश्चन में। मतलब पांच लगातार नंबर्स का सम अगर 90 है तो यहाँ पर मिडिल नंबर क्या होगा वही पूछा गया है क्वेश्चन में। देखिए यहाँ पर एक दो, मिडिल में तीन चार पाँच, ये पांच लगातार नंबर्स का सम कितना है 90 इज इक्वल टू 90 है। ठीक है, ये पांच लगातार नंबर्स का सम यहाँ पर 90 है, लेकिन नंबर्स क्या है वो पता नहीं है। तो देखिए मिडिल नंबर पूछा गया है, तो मतलब यहाँ पर ये 90 को अगर 5 से डिवाइड कर देंगे तो कितना हो जाएगा 18 हो जाएगा। तो यहाँ पर ये 18 ही यहाँ पर मिडिल नंबर है।
लेकिन ये 18 क्यों होगा? देखिए यहाँ पर अगर मिडिल नंबर होगा तो पांच लगातार नंबर का सम बोला गया है 90, तो उसके आगे 17 होगा और उसके आगे 16 होगा। यहाँ पर 18 के बाद 19 एंड 19 के बाद 20, इन नंबर्स को जोड़ दीजिए 16, 17, 18, 19, 20, तो यहाँ पर 90 मिल जाएगा। तो यहाँ पर मिडिल नंबर क्या है? 18, ठीक है, समझ में आ गया। तो यहाँ पर क्या करना है, शॉर्टकट तरीके से इसको सॉल्व करने के लिए ये 90 को हम 5 से डिवाइड कर देंगे तो मिडिल नंबर मिल जाएगा, ठीक है, समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। इस क्वेश्चन को देखिए, दो नंबर्स का सम है 20 एंड उन दोनों नंबर्स का डिफरेंस है 2.5, तो उन दोनों नंबर्स का रेशियो कितना होगा वही पूछा गया है क्वेश्चन में। देखिए दो नंबर्स को हम x एंड y पकड़ लेंगे तो x plus y is equal to twenty है and x minus y is equal to कितना है 2.5 है। तो यहाँ पर इन दोनों इक्वेशन को हम एक साथ जोड़ेंगे, प्लस वाई माइनस वाई कट जाएगा, तो मतलब यहाँ पर 2x is equal to कितना होगा 22.5 हो जाएगा। 2x is equal to 22.5, then x is equal to 22.5 divided by 2 is equal to 11.5 हो जाएगा, सॉरी 11.25 हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो x is equal to अगर 11.25 है तो ये 11.25 को यहाँ पर x minus y is equal to two point five है, ये इक्वेशन में हम पुट करेंगे तो मतलब x का मतलब है 11.25 minus y is equal to two point five, ठीक है। तो यहाँ पर y is equal to 11.25 minus 2.5 हो जाएगा, तो यहाँ पर माइनस कर देंगे तो 8.75 आ जाएगा, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो y is equal to eight point seven five and x is equal to eleven point two five, then x is to y बोला गया है, मतलब 11.25 is to 8.75। Point को कैंसिल अगर कर देंगे दोनों साइड पे, 125 से अगर 1125 को डिवाइड कर देंगे तो यहाँ पर 9 हो जाएगा एंड इस साइड पे 875 को अगर 125 से 125 से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा 7 हो जाएगा। तो मतलब x is to y is equal to nine is to seven हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है, समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर इस क्वेश्चन का वैल्यू पूछा गया है। देखिए 225 के पावर में 0.2 है मल्टीप्लाइड बाई 225 के पावर में 0.3 है, तो यहाँ पर 225 का पावर को जोड़ेंगे मतलब 225 के पावर में 0.2 प्लस 0.3 हो जाएगा, डिवाइडेड बाई है मतलब डिवाइडेड बाई यहाँ पर नीचे भी सेम है। देखिए 225 के पावर में सिक्स ज़ीरो पॉइंट सिक्स प्लस 0.4 करना है, तो मतलब कितना हो जाएगा 225 के पावर में ऊपर में हो जाएगा 0.5, नीचे हो जाएगा 225 के पावर में 1, ठीक है। ऊपर में देखिए 225 के पावर में 0.5 है, इसका मतलब क्या है रूट ओवर 225 हो जाएगा और नीचे 225 हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर रूट ओवर 225 है, ऊपर में रूट ओवर 225 का मतलब कितना है 15 और नीचे 225 हो जाएगा। यहाँ पर काटेंगे तो 15 हो जाएगा नीचे, तो मतलब 1/15 हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट आंसर, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। इस क्वेश्चन को देखिए, अगर एक नंबर से 40 घटा दिया जाए तो यहाँ पर वो नंबर खुद 60% बन जाता है। तो यहाँ पर वो नंबर क्या है वही पूछा गया है क्वेश्चन में। देखिए वो नंबर को अगर x पकड़ लेंगे तो x minus forty is equal to कितना हो जाएगा, वो नंबर खुद 60% बन जाएगा, मतलब x मल्टीप्लाइड बाई सिक्सटी डिवाइडेड बाई हंड्रेड, ठीक है। अभी देखिए यहाँ पर काटेंगे जीरो जीरो, ऊपर ऊपर हो जाएगा थ्री, नीचे हो जाएगा फाइव, तो मतलब यहाँ पर x minus forty is equal to three by five हो जाएगा। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो मतलब five x minus two hundred is equal to three हो जाएगा, थ्री नहीं यहाँ पर ऊपर हो जाएगा थ्री एक्स, यहाँ पर भी थ्री एक्स। तो देखिए यहाँ पर five x minus three x is equal to two hundred हो जाएगा। Then यहाँ पर इस साइड पे two x is equal to two hundred, then x is equal to two hundred divided by two is equal to hundred हो जाएगा। तो मतलब वो नंबर हो जाएगा हंड्रेड, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। इस क्वेश्चन को देखिए, एक फ्रैक्शन का न्यूमरेटर को अगर फिफ्टी परसेंट इंक्रीज किया जाए एंड डिनोमिनेटर को अगर एट्टी परसेंट इंक्रीज किया जाए तो यहाँ पर न्यू फ्रैक्शन क्या होगा वही पूछा गया है क्वेश्चन में। देखिए यहाँ पर क्या करना है, वो फ्रैक्शन को हम हंड्रेड डिवाइडेड बाई हंड्रेड पकड़ लेंगे, ठीक है। यहाँ पर हंड्रेड हंड्रेड से फ्रैक्शन नहीं बनता है, लेकिन यहाँ पर हंड्रेड से अगर कैलकुलेट करेंगे तो ये बहुत आसान हो जाएगा। देखिए पहले न्यूमरेटर को 50% इंक्रीज किया गया है, मतलब इसके साथ प्लस 50 कर देंगे तो 150 हो जाएगा न्यूमरेटर, एंड डिनोमिनेटर को 80% इंक्रीज किया गया है, मतलब इसके साथ प्लस 80 कर देंगे तो 180 हो जाएगा डिनोमिनेटर। अभी इसको काटेंगे, तीन से काटेंगे, ऊपर हो जाएगा फाइव, नीचे हो जाएगा सिक्स, मतलब देखिए ओरिजिनल फ्रैक्शंस के हिसाब से न्यू फ्रैक्शन हो जाएगा फाइव बाई सिक्स, ठीक है। समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। इस क्वेश्चन को देखिए, इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। यहाँ पर बोला गया है कि एक नंबर का टू थर्ड से अगर सेवेंटी घटा दिया जाए तो वो वो नंबर का वन फोर्थ एंड थर्टी होता है। तो इसका मतलब क्या है वो हम दिखाएंगे। देखिए तो यहाँ पर वो नंबर क्या है वही पूछा गया है क्वेश्चन में। देखिए यहाँ पर क्या करना है, वो नंबर को अगर x पकड़ लेंगे तो पहले x का टू थर्ड मतलब मल्टीप्लाइड बाई टू बाई थ्री हो जाएगा, इससे माइनस सेवेंटी अगर किया जाए तो यहाँ पर क्या हो जाएगा is equal to यहाँ पर वो नंबर का वन फोर्थ मतलब x multiplied by one four and thirty, and thirty का मतलब प्लस थर्टी, ठीक है। समझ में आ रहा है। तो यहाँ पर इसको सॉल्व करना है। देखिए ये ऊपर में हो जाएगा two x divided by three minus seventy is equal to इस साइड पे x divided by four plus thirty, ठीक है। मतलब यहाँ पर two x divided by three minus x divided by four is equal to seventy plus thirty हो जाएगा is equal to hundred, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर ट्वेल्व हो जाएगा एलसीएम, ऊपर हो जाएगा eight x minus three x, ठीक है, is equal to hundred. Then यहाँ पर देखिए एट एक्स से अगर थ्री एक्स माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा, फाइव एक्स हो जाएगा। Five x is equal to twelve into hundred हो जाएगा। Then x is equal to hundred multiplied by twelve divided by five, इसको काटेंगे तो ट्वेंटी हो जाएगा, twenty into twelve is equal to two hundred and forty, ठीक है। यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है तो यहाँ पर हो जाएगा टू हंड्रेड एंड फोर्टी। तो मतलब x is equal to two hundred forty, तो मतलब वो नंबर हो जाएगा टू फोर्टी, ठीक है। समझ में आ गया। वीडियो में किसी भी क्वेश्चन को अगर समझने में कोई दिक्कत हो तो आप जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, मैं कोशिश करूंगा उस क्वेश्चन को आपको फिर से समझाने का। वीडियो को अच्छा लगा तो जरूर लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। नेक्स्ट टाइम इस टाइप को और भी वीडियो लाने की कोशिश करूंगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे।